पृष्ठ संख्या छियासी, Parishishtam. अब हम इस पुस्तक के परिशिष्ट भाग का ध्वन्यांकन करते हैं। विषय है
VarnVicharah.
वर्णों का विचार। स्वर और व्यंजन दो प्रकार के वर्ण होते हैं, उनका विस्तार से संस्कृत व्याकरण के अनुसार विचार किया गया है।
वर्णाः।
संस्कृते इदानीम् अष्टचत्वारिंशत् वर्णानां प्रयोगः भवति। ते मुख्यतया भागत्रयेण विभक्ताः सन्ति। स्वराः, व्यञ्जनानि, अयोगवाहाश्चेति। संस्कृत में मुख्य रूप से 48 वर्णों का प्रयोग होता है। उनको तीन भागों में बांटा गया है। प्रथम भाग है स्वर, द्वितीय भाग है व्यंजन और तृतीय भाग है अयोगवाह।
स्वराः।
स्वर कुल मिलाकर तेरह है।
ह्रस्वस्वराः।
ह्रस्व स्वर पांच है। अ, इ, उ, रि, लृ।
दीर्घस्वराः।
दीर्घ स्वर आठ हैं। आ, ई, उ, रि, ए, ऐ, ओ, औ।
व्यञ्जनानि।
संस्कृत वांग्मय में व्यंजन तैंतीस है।
वर्गीय व्यञ्जनानि।
वर्गीय व्यंजन पच्चीस है, जिनको महामुनि पाणिनि ने पांच वर्गों में बांटा है। कु, चु, टू, तु, पु। कु माने क वर्ग अर्थात क, ख, ग, घ, ङ। चु माने च वर्ग अर्थात च, छ, झ, झ, ञ। टू या अर्थात ट वर्ग ट, ठ, ड, ढ, ण। तु अर्थात त वर्ग त, थ, द, ध, न और पु अर्थात प वर्ग प, फ, ब, भ, म।
अवर्गीय व्यञ्जनानि।
ऐसे व्यंजन जो अवर्गीय है, किसी वर्ग में नहीं है और वो दो प्रकार के हैं।
अन्तस्थाः।
अंतस्थ अवर्गीय व्यंजन चार है, य, र, ल, व।
ऊष्माणः।
अवर्गीय व्यंजन जो ऊष्मान है वो भी चार हैं। तालव्य श, मूर्धन्य श, दंत्य स और ह।
अयोगवाहौ।
संस्कृत के वर्णों में दो अयोगवाह वर्ण कहे जाते हैं, जिनका नाम है अनुस्वार और विसर्ग, और ये उच्चारण से जाने जाते हैं। पृष्ठ संख्या सतासी।
उच्चारणस्थानानि। वर्णाभिव्यक्तिप्रदेशः स्थानं कथ्यते। शब्दप्रयोगसमये कायाग्निना प्रेरितः वायुः कण्ठादिस्थानेषु सञ्चरन् वर्णान् अभिव्यनक्ति। यथोक्तं पाणिनीयशिक्षायाम्।
पाणिनीय शिक्षा में कहा गया है कि किस प्रकार से मानव शरीर के नाभि प्रदेश से प्राणवायु उठकर गला यानी कि कंठ, मूर्धा, तालु, दांत, होठ इसको छूते हैं, आघात करते हैं और वर्णों की उत्पत्ति होती है। उसको कारिका में कहा गया है, आत्मा बुद्ध्या समेत्यर्थान् मनो युङ्क्ते विवक्षया। मनः कायाग्निमाहन्ति स प्रेरयति मारुतम्। मारुतस्तूरसि चरन् मन्द्रं जनयति स्वरम्। अष्टौ स्थानानि वर्णानाम् उरः कण्ठः शिरस्तथा जिह्वामूलं च दन्ताश्च नासिकौष्ठौ च तालु च।
एवं वर्णानाम् उच्चारणस्थानानि अष्टौ सन्ति। उरः, कण्ठः, शिरः, जिह्वामूलं, दन्ताः, नासिका, ओष्ठौ, तालुः।
उच्चारण स्थान आठ माने जाते हैं। उरह यानी वक्षस्थल, कंठ अर्थात गला, शिरः यानी मूर्धा सिर, जिह्वामूल यानी जीभ का मूल स्थान, दंत यानी दांत, नासिका, ओष्ठौ माने दोनों होठ, तालु। उसको विस्तार से चार्ट के द्वारा यहाँ पर इस प्रकार से बताया गया है।
वर्णाः।
जैसे कि अ, आ, क, ख, ग, घ, ग, ह और विसर्ग।
उत्पत्तिस्थानानि।
इन वर्णों का उत्पत्ति स्थान कंठ है
वर्णानां संज्ञा।
और इन वर्णों को कंठ नाम से बुलाया जाता है।
वर्णाः।
ई ई, च, छ, ज, झ, ञ, य, श।
उत्पत्तिस्थानानि।
तालुः,
वर्णानां संज्ञा।
तालव्यः।
वर्णाः।
री री, ट, ठ, ड, ढ, ण, र, श।
उत्पत्तिस्थानानि।
मूर्धा,
वर्णानां संज्ञा।
मूर्धन्य।
वर्णाः।
ल, रिपीट। ऋ, त, थ, द, ध, न, ल, स।
उत्पत्तिस्थानानि।
दन्ताः,
वर्णानां संज्ञा।
दन्त्यः।
वर्णाः।
उ, ऊ, प, फ, ब, भ, म।
उत्पत्तिस्थानानि।
ओष्ठौ,
वर्णानां संज्ञा।
ओष्ठ्यः।
वर्णाः।
ङ, ञ, ण, न, म।
उत्पत्तिस्थानानि।
नासिका अपि च कण्ठादीनि।
वर्णानां संज्ञा।
नासिक्यः।
वर्णाः।
ए, ऐ।
उत्पत्तिस्थानानि।
कण्ठतालु,
वर्णानां संज्ञा।
कण्ठतालव्यः।
वर्णाः।
ओ, औ।
उत्पत्तिस्थानानि।
कण्ठोष्ठम्,
वर्णानां संज्ञा।
कण्ठोष्ठ्यः।
वर्णाः।
व।
उत्पत्तिस्थानानि।
दन्तोष्ठम्,
वर्णानां संज्ञा।
दन्तोष्ठ्यः।
वर्णाः।
अनुस्वारः,
उत्पत्तिस्थानानि।
नासिका,
वर्णानां संज्ञा।
नासिक्यः। पृष्ठ संख्या अठासी, कारकम। व्याकरण शास्त्र में कारक प्रकरण जो कि वाक्य रचना में सहायक होता है, उसको यहाँ व्याख्यायित किया गया है।
सामान्य परिचयः।
सामान्यतः षट् कारकाणि भवन्ति, यथा कर्ता कर्म च करणं संप्रदानं तथैव च अपादानाधिकरणम् इत्याहुः कारकाणि षट्। कारक छह प्रकार के होते हैं। कर्तृकारकम, कर्मकारकम, करणकारकम, संप्रदानकारकम, अपादानकारकम, अधिकरणकारकम। इसको समझने के लिए हिंदी भाषा में हम इस प्रकार समझते हैं।
कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए अपादान से अलग संबंध काके की अधिकरण में पर संबोधन हे अरे भो।
संस्कृत व्याकरण में षष्ठी संबंध विभक्ति जो है उसको कारक नहीं माना जाता है। इसको विस्तार से आगे बताएँगे।
कर्तृकारकम।
स्वतंत्र कर्ता, क्रियायां यः स्वतंत्रः प्रधानो वा भवति स कर्ता। यथा रामः ग्रामं गच्छति। इस वाक्य में राम कर्ता है और कर्ता स्वतंत्र होता है। अत्र गमन क्रियायां रामः स्वतंत्रः वर्तते, अतः स कर्तृकारकम् अस्ति। वाक्ये मुख्ये कर्तरि प्रथमा, गौणे कर्तरि च तृतीया विभक्ति भवति। यथा
क।
रामः ग्रामं गच्छति, रामेण ग्रामः गम्यते।
ख। कर्मकारकम।
कर्तुः ईप्सिततमं कर्म। कर्ता स्वक्रियया यम् अर्थम् अतिशयेन प्राप्तुम् इच्छति तत् कर्म भवति। यथा बालकः विद्यालयं गच्छति। इस वाक्य में विद्यालय कर्म है, क्योंकि कर्ता का ये ईप्सिततम माने जो चाहा हुआ कर्म है, जहां वो जा रहा है विद्यालय, तो इसलिए यहाँ कर्म में द्वितीय विभक्ति हुई। अत्र वाक्ये बालकः कर्ता भवति, गमनक्रियया विद्यालयः तस्य ईप्सिततमं वर्तते, अतः विद्यालय इति कर्मकारकं वर्तते। कर्मणि द्वितीया विभक्तिः, कर्मवाच्ये मुख्ये च प्रथमा विभक्ति भवति। यथा बालकः विद्यालयं गच्छति, बालकेन विद्यालयः गम्यते।
क। ख। करणकारकम।
साधकतमं करणं, क्रियासिद्धौ यत् अतिशयेन सहायकं भवति तत् करणं भवति। क्रिया की सिद्धि में, यानी जो हम कार्य कर रहे हैं उसमें, उसको सफल बनाने में जो सहायक करण हो, उपकरण हो, उसको करण कारक कहते हैं। यथा श्यामः कलमेन लिखति। अत्र कर्तुः श्यामस्य लेखन क्रियायां कलमः अतिशयेन सहायकः, अतः कलम इति करणकारकं भवति। करणे तृतीया विभक्ति भवति।
संप्रदानकारकम।
कर्मणा यम् अभिप्रैति स संप्रदानम्। कर्ता दानक्रियया यं संबद्धुम् इच्छति तत् संप्रदानं भवति। यथा देवदत्तः भिक्षुकाय भिक्षां ददाति। अत्र कर्ता देवदत्तः दानक्रियया भिक्षुकम् अभिप्रैति, संबद्धुम् इच्छति, अतः भिक्षुकपदं संप्रदानकारकम्। संप्रदाने चतुर्थी विभक्तिः भवति।
अपादानकारकम्।
ध्रुवमपाये अपादानम। अपाये अर्थात विभागे यत् ध्रुवम अवधिभूतं तत् अपादानं भवति। यथा वृक्षात् फलं पतति। वृक्ष से फल गिर रहा है। वृक्ष से फल के अलग होने पर वृक्ष अवधिभूत ध्रुव स्थिर है तो उसमें पंचमी विभक्ति होगी। अत्र फलस्य विभागः वृक्षात् भवति, अतः वृक्षः ध्रुवः इति अपादान कारकम्। अपादाने पंचमी विभक्ति भवति।
अधिकरणकारकम्।
आधारो अधिकरणम। कर्तृकर्म निष्ठ क्रियायाः आधारभूतं यत् वर्तते तत् अधिकरणं भवति। यथा विद्यालये छात्राः पठन्ति। अत्र कर्तुः पठनक्रियायाः आधारः विद्यालयः अधिकरणकारकम्। अधिकरणे सप्तमी विभक्तिः भवति। पृष्ठ संख्या नवासी।
उपपदविभक्तिः।
जैसे मुख्य विभक्तियाँ बताई, कर्तृकारक, कर्मकारक, करण कारक, संप्रदान कारक, अपादान कारक और अधिकरण कारक, इसी प्रकार से अब उपपद विभक्ति बताते हैं। पदम आश्रित्य या विभक्ति सा उपपद विभक्ति ही। पद को आधार मानकर जो विभक्ति होती है उसको उपपद विभक्ति कहते हैं। जैसे कि
उभयतः।
दोनों तरफ़ पद है उभयतः। इस पद के साथ द्वितीय विभक्ति का प्रयोग होता है। उदाहरण के लिए नदीम उभयतः वृक्षाः सन्ति। इस पद के साथ भी द्वितीय विभक्ति का प्रयोग होता है। उदाहरण के लिए विद्यालयं परितः प्राचीरम अस्ति।
सर्वतः।
सभी तरफ़ इस पद के साथ भी द्वितीय विभक्ति का प्रयोग होता है। उदाहरण के लिए ग्रामं सर्वतः कृषि क्षेत्राणि सन्ति।
प्रति।
की ओर इस पद के साथ भी द्वितीय विभक्ति का प्रयोग होता है। उदाहरण के लिए विद्यालयं प्रति छात्रः गच्छति,
निकषा।
अर्थात समीप में। इस पद के साथ भी द्वितीय विभक्ति का प्रयोग होता है। उदाहरण के लिए विद्यालयं निकषा उद्यानम अस्ति।
धिक्।
यह शब्द निंदावाचक है। इसके साथ द्वितीय विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। उदाहरण के लिए मूर्खम धिक।
सह।
इस पद का अर्थ है सहित और इसके साथ तृतीय विभक्ति का प्रयोग होता है। उदाहरण के लिए बालिका बालकेन सह खेलति।
विना।
विना अर्थात अतिरिक्त। इस पद के साथ तृतीया अथवा पंचमी अथवा द्वितीया, इन तीनों विभक्तियों का प्रयोग ऐच्छिक है। उदाहरण के लिए, ज्ञानेन विना जीवनम वृथा या ज्ञानात् विना जीवनम वृथा या ज्ञानम विना जीवनम वृथा, ये तीनों प्रयोग शुद्ध हैं।
अलम्।
अर्थात वारण, रोकना। इस शब्द के साथ तृतीया विभक्ति का प्रयोग होता है। विवादेन अलम, कलहेन अलम। और अलम का दूसरा अर्थ है समर्थ, यानी सामर्थ्यवान होना, और इसके साथ चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग होता है, जैसे मल्लह मल्लाय अलम, अश्वः अश्वाय अलम इत्यादि।
नमः।
नमस्कार। नमस्कार के लिए संस्कृत में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग होता है, जैसे पितृदेवाय नमः, शिवाय नमः, गणेशाय नमः इत्यादि।
बहिः।
बाहर। इस पद के साथ पंचमी विभक्ति का प्रयोग होता है। उदाहरण के लिए विद्यालयात् बहिः बालकाः खेलन्ति, गृहात् बहिः गौः चरति इत्यादि।
उपरि।
अर्थात ऊपर। इस पद के साथ षष्ठी का प्रयोग होता है, जैसे कि वृक्षस्य उपरि मर्कटाः क्रीडन्ति,
अधः।
अर्थात नीचे। इस पद के साथ षष्ठी विभक्ति का प्रयोग होता है, जैसे कि वृक्षस्य अधः पथिकः उपविशति,
अन्तः।
अर्थात भीतर। इस पद के साथ षष्ठी विभक्ति का प्रयोग होता है, जैसे कि विद्यालयस्य अंतः छात्राः पठन्ति। पृष्ठ संख्या नब्बे।
शब्दरूपाणि।
अब शब्दों का रूप तीनों वचन में और तीनों लिंगों में कहे जाते हैं। सर्वप्रथम
सर्वनाम शब्दः।
सर्वनाम शब्दों को बताते हैं। प्रथम शब्द है एतत् शब्द का पुल्लिंग में कैसे रूप चलेगा वो हम आपके सामने उपस्थापित कर रहे हैं।
एतत्। विभक्तिः प्रथमा।
एतत् शब्द के रूप प्रथमा विभक्ति में एक वचन, द्विवचन, बहुवचन में बनेंगे एषः, एतौ, एते,
द्वितीया विभक्ति।
एतम, एतौ, एतान,
तृतीया विभक्ति।
एतेन, एताभ्याम, एतैः।
चतुर्थी विभक्ति।
एतस्मै एताभ्याम् एतेभ्यः।
पंचमी विभक्ति।
एतस्मात् एताभ्याम् एतेभ्यः।
षष्ठी विभक्ति।
एतस्य एतयोः एतेषाम्।
सप्तमी विभक्ति।
एतस्मिन् एतयोः एतेषु। विशेषः सर्वनाम शब्दानां संबोधने रूपाणि न भवन्ति। जो सर्वनामवाचक शब्द है उनका संबोधन नहीं होता है। अब एतत् शब्द के स्त्रीलिंगवाची रूपों को रखा जा रहा है।
विभक्ति प्रथमा।
एषा एते एताः।
द्वितीय विभक्ति।
एताम एते एताः।
तृतीय विभक्ति।
एतया एताभ्याम एताभिः।
चतुर्थी विभक्ति।
एतस्यै एताभ्याम एताभ्यः।
पंचमी विभक्ति।
एतस्याः एताभ्याम एताभ्यः।
षष्ठी विभक्ति।
एतस्याः एतयोः एतासाम्।
सप्तमी विभक्ति।
एतस्याम एतयोः एतासु। और अब एतत् शब्द के नपुंसक लिंगवाची रूप।
विभक्ति प्रथमा।
एतत् एते एतानि।
द्वितीय विभक्ति।
एतत् एते एतानि।
तृतीय विभक्ति।
एतेन एताभ्याम एतैः।
चतुर्थी विभक्ति।
एतस्मै एताभ्याम एतेभ्यः।
पंचमी विभक्ति।
एतस्मात् एताभ्याम एतेभ्यः।
षष्ठी विभक्ति।
एतस्य एतयोः एतेषाम्।
सप्तमी विभक्ति।
एतस्मिन् एतयोः एतेषु। यहाँ पर इस बात को मैं पुनः कह दूं, सर्वनाम शब्दानां संबोधने रूपाणि न भवन्ति। सर्वनाम शब्दों का संबोधन विभक्ति रूप नहीं होता है। पृष्ठ संख्या इक्यानवे। तत् शब्द का पुल्लिंगवाची रूप।
विभक्ति प्रथमा।
सः तौ ते।
द्वितीया विभक्ति।
तम तौ तान्।
तृतीया विभक्ति।
तेन ताभ्यां तैः।
चतुर्थी विभक्ति।
तस्मै ताभ्यां तेभ्यः।
पंचमी विभक्ति।
तस्मात् ताभ्यां तेभ्यः।
षष्ठी विभक्ति।
तस्य तयोः तेषां।
सप्तमी विभक्ति।
तस्मिन् तयोः तेषु। तत्शब्द के स्त्रीलिंगवाची शब्द रूप।
विभक्ति प्रथमा।
सा ते ताः।
द्वितीया विभक्ति।
ताम ते ताः।
तृतीया विभक्ति।
तया ताभ्यां ताभिः।
चतुर्थी विभक्ति।
तस्यै ताभ्यां ताभ्यः।
पंचमी विभक्ति।
तस्याः ताभ्यां ताभ्यः।
षष्ठी विभक्ति।
तस्याः तयोः तासां।
सप्तमी विभक्ति।
तस्यां तयोः तासु। पृष्ठ संख्या बयानबे। तत्शब्द के नपुंसक लिंगवाची रूप।
विभक्ति प्रथमा।
तत् ते तानि।
द्वितीया विभक्ति।
तत् ते तानि।
तृतीया विभक्ति।
तेन ताभ्यां तैः।
चतुर्थी विभक्ति।
तस्मै ताभ्यां तेभ्यः।
पंचमी विभक्ति।
तस्मात् ताभ्यां तेभ्यः।
षष्ठी विभक्ति।
तस्य तयोः तेषां।
सप्तमी विभक्ति।
तस्मिन् तयोः तेषु। जैसे तत्शब्द के तीनों लिंग में रूप दिखाए गए, इसी प्रकार से अब किम शब्द का पुल्लिंगवाची, स्त्रीलिंगवाची और नपुंसक लिंगवाची रूप रखे जा रहे हैं।
प्रथमा विभक्ति।
कह, कौ, के।
द्वितीया विभक्ति।
कम, कौ, कान।
तृतीया विभक्ति।
केन, काभ्याम, कैः।
चतुर्थी विभक्ति।
कस्मै, काभ्याम, केभ्यः।
पंचमी विभक्ति।
कस्मात्, काभ्याम, केभ्यः।
षष्ठी विभक्ति।
कस्य, कयोः, केषाम्।
सप्तमी विभक्ति।
कस्मिन्, कयोः, केषु। किम शब्द के स्त्रीलिंगवाची शब्द रूप।
विभक्ति प्रथमा।
का, के, काः।
द्वितीया विभक्ति।
काम, के, काः।
तृतीया विभक्ति।
कया, काभ्याम, काभिः।
चतुर्थी विभक्ति।
कस्यै, काभ्याम, काभ्यः।
पंचमी विभक्ति।
कस्याः, काभ्याम, काभ्यः।
षष्ठी विभक्ति।
कस्याः, कयोः, कासाम।
सप्तमी विभक्ति।
कस्याम, कयोः, कासु। पृष्ठ संख्या तिरानवे। किम शब्द के नपुंसक लिंगवाची शब्द रूप।
विभक्ति प्रथमा।
किम के कानि।
द्वितीया।
किम के कानि।
तृतीया।
केन काभ्याम कैः।
चतुर्थी।
कस्मै काभ्याम केभ्यः।
पंचमी।
कस्मात् काभ्याम केभ्यः।
षष्ठी।
कस्य कयोः केषाम।
सप्तमी।
कस्मिन् कयोः केषु। अब इकारांत अर्थात ह्रस्व इकारांत स्त्रीलिंग वाची शब्दों के रूप दिए जा रहे हैं। शब्द है मति।
विभक्ति प्रथमा।
मति मती मतयः।
द्वितीया।
मतिम मती मतीः।
तृतीया।
मत्या मतिभ्याम मतिभिः।
चतुर्थी।
मत्यै अथवा मतये मतिभ्याम मतिभिः।
पंचमी।
मत्याः अथवा मतेः मतिभ्याम मतिभ्यः।
षष्ठी।
मत्याः अथवा मतेः मत्योः मतीनां।
सप्तमी।
मत्याम अथवा मतौ मत्योः मतिषु।
संबोधनम।
हे मते, हे मती, हे मतयः। एवमेव गति, स्थिति, शक्ति, प्रीति, कृति इत्यादीनाम् इकारांत स्त्रीलिंग शब्दानां रूपाणि भवन्ति। इसी प्रकार से गति, स्थिति, शक्ति, प्रीति, कृति इत्यादि स्त्रीलिंगवाची इकारांत शब्दों का रूप होता है। पृष्ठ संख्या चौरानवे। अब दीर्घ इकारांत स्त्रीलिंग शब्द दिए जाएँगे। दीर्घ इकारांत शब्द है नदी।
विभक्ति प्रथमा।
नदी, नद्यौ, नद्यः।
द्वितीया।
नदीम, नद्यौ, नदीः।
तृतीया।
नद्या, नदीभ्याम, नदीभिः।
चतुर्थी।
नद्यै, नदीभ्याम, नदीभ्यः।
पंचमी।
नद्याः, नदीभ्याम, नदीभ्यः।
षष्ठी।
नद्याः, नद्योः, नदीनां।
सप्तमी।
नद्यां, नद्योः, नदीषु।
संबोधनम।
हे नदी, हे नद्यौ, हे नद्यः। एवमेव भगिनी, लेखनी, मानिनी, पठन्ती इत्यादीनाम् ईकारांत स्त्रीलिंग शब्दानां रूपाणि भवन्ति। इसी प्रकार से दीर्घ ईकारांत स्त्रीलिंग शब्दों का रूप चलता है। अब इकारांत नपुंसक लिंग शब्द जैसे कि वारी, वारी अर्थात जल, इसमें ह्रस्व इकार है और वारी शब्द नपुंसक वाची है, इसके रूप दिए जा रहे हैं।
विभक्ति प्रथमा।
वारी, वारिणी, वारीणी।
द्वितीय विभक्ति।
वारि, वारिणी, वारीणि।
तृतीय विभक्ति।
वारिणा, वारिभ्याम, वारिभिः।
चतुर्थी विभक्ति।
वारिणे, वारिभ्याम, वारिभ्यः।
पंचमी विभक्ति।
वारिणः, वारिभ्याम, वारिभ्यः।
षष्ठी विभक्ति।
वारिणः, वारिणोः, वारीणाम।
सप्तमी विभक्ति।
वारिणि, वारिणोः, वारिषु।
संबोधनम।
हे वारी अथवा हे वारे, हे वारिणी, हे वारिणी। पृष्ठ संख्या पचानवे। ऋकारांत पुल्लिंग शब्द। ऋकारांत यानी जिसके अंत में री हो, ये पुल्लिंगवाची शब्दों के रूप अब उपस्थापित किए जा रहे हैं। शब्द है पितृ।
विभक्ति प्रथमा।
पिता, पितरौ, पितरः।
द्वितीया,
पितरम पितरौ पितॄन्।
तृतीया,
पित्रा पितृभ्यां पितृभिः।
चतुर्थी,
पित्रे पितृभ्यां पितृभ्यः।
पंचमी,
पितुः पितृभ्यां पितृभ्यः।
षष्ठी,
पितुः पित्रोः पितॄणां।
सप्तमी,
पितरि पित्रोः पितृषु।
संबोधनम।
हे पितः, हे पितरौ, हे पितरः। एवमेव भ्रातृ, जामातृ, देव्री इत्यादीनां ऋकारांत पुल्लिंग शब्दानां रूपाणि भवन्ति। इसी प्रकार से भ्रातृ, जामातृ, देवरी इत्यादि ऋकारांत शब्दों का पुल्लिंग में इस प्रकार से रूप चलते हैं। त्रिंत्रिच प्रत्यायांतानां दात्री, वक्त्री, धात्री, नेत्री। ये दात्री, वक्त्री, धात्री मूल धातु है और उसको त्रिच या त्रिन प्रत्यय होता है तो शब्द बनता है दात्री, वक्त्री, धात्री। इनका भी रूप और स्वस्त्री, नप्त्री, क्षत्रि, होत्री, पोत्री शब्द इनका प्रथमा द्वितीय विभक्ति में विभक्त्योः रूपेषु दीर्घः भवति। यथा दाता, दातारौ, दातारः। मातृशब्दस्य द्वितीया बहुवचने मातृः भवति। अन्यानि रूपाणि समानानि एव। बाकी रूप समान है। अब उकारांत नपुंसक लिंग शब्द के रूप दिए जा रहे हैं, जैसे कि मधु। मधु शब्द का रूप है
प्रथमा विभक्ति,
मधु, मधुनी, मधूनि।
द्वितीया,
मधु, मधुनी, मधूनि।
तृतीया,
मधुना, मधुभ्याम, मधुभिः।
चतुर्थी,
मधुने, मधुभ्याम, मधुभ्यः।
पंचमी,
मधुनः, मधुभ्याम, मधुभ्यः।
षष्ठी,
मधुनः, मधुनोः, मधूनां।
सप्तमी,
मधुनि, मधुनोः, मधुषु।
संबोधनम।
हे मधु अथवा हे मधो, हे मधुनी, हे मधूनि। एवमेव जानु, तालु, वस्तु इत्यादीनाम उकारांत नपुंसक शब्दानां रूपाणि भवन्ति। इसी प्रकार से नपुंसक उकारांत शब्द जैसे कि जानु, तालु, वस्तु है, उनका रूप चलता है। पृष्ठ संख्या छियानवे। धातु रूपाणि। अब धातुओं के रूप दिए जा रहे हैं। सबसे पहले धातु है चर, अर्थात चलना या चरना। चर धातु के लट लकार के रूप जो कि वर्तमान कालवाची होते हैं, उसका यहाँ उपस्थापन किया जा रहा है।
प्रथम पुरुषः,
एकवचनम, द्विवचनम, बहुवचनम। चरति, चरतः, चरन्ति।
मध्यम पुरुषः,
चरसि, चरथः, चरथ।
उत्तम पुरुषः,
चरामि, चरावः, चरामः। चर धातु का लिट लकार का रूप दिया जा रहा है, जो कि भविष्यत कालवाची है।
प्रथम पुरुषः,
चरिष्यति, चरिष्यतः, चरिष्यन्ति।
मध्यमपुरुषः।
चरिष्यसि, चरिष्यथ, चरिष्यथ।
उत्तमपुरुषः।
चरिष्यामि, चरिष्यावः, चरिष्यामः। चर धातु के लंग लकार के रूप जो कि अतीत कालवाची होते हैं दिए जा रहे हैं।
प्रथमपुरुषः।
अचरत, अचरताम, अचरन।
मध्यमपुरुषः।
अचरः, अचरतम, अचरत।
उत्तमपुरुषः।
अचरम, अचराव, अचराम। चर धातु के लोट लकार के रूप जो कि अनुज्ञा या आदेशवाचक होते हैं वो दिए जा रहे हैं।
प्रथमपुरुषः।
चरतु, चरताम, चरंतु।
मध्यमपुरुषः।
चर, चरतम, चरत।
उत्तमपुरुषः।
चराणि, चराव, चराम। पृष्ठ संख्या सतानवे। चर धातु के विधिलिंग लकार के रूप जो कि विधि या संभावनावाची होते हैं दिए जा रहे हैं।
प्रथमपुरुषः।
चरेत, चरेताम, चरेयुः।
मध्यमपुरुषः।
चरेः, चरेतम, चरेत।
उत्तमपुरुषः।
चरेयम, चरेव, चरेम। एवमेव हस, चल, खेल, खाद, धाव, रक्ष, पूज, कूर्द, पत, भ्रम, लिख, गम, पठ, क्रीड इत्यादीनां धातूनां रूपाणि भवन्ति। ये जो धातु दी गई है इनका रूप भी चर की तरह विभिन्न लकारों में ऐसे ही चलेगा। क्री धातु के रूप दिए जा रहे हैं। क्री अर्थात करना, लट लकार के रूप है
प्रथमपुरुषः।
करोति, कुरुतः, कुर्वन्ति।
मध्यमपुरुषः।
करोषि, कुरुथः, कुरुथ।
उत्तमपुरुषः।
करोमि, कुर्वः, कुर्मः। लिट लकार के रूप भविष्यत कालवाची
प्रथमपुरुषः।
करिष्यति, करिष्यतः, करिष्यन्ति।
मध्यमपुरुषः।
करिष्यसि, करिष्यथः, करिष्यथ।
उत्तमपुरुषः।
करिष्यामि, करिष्यावः, करिष्यामः। क्री धातु के लंग लकार के रूप
प्रथमपुरुषः।
अकरोत्, अकुरुताम, अकुर्वन्।
मध्यमपुरुषः।
अकरोः, अकुरुतम, अकुरुत।
उत्तमपुरुषः।
अकरवम, अकुर्व, अकुर्म।
पृष्ठ संख्या अठानबे। क्री धातु के लोट लकार के रूप।
प्रथमपुरुषः।
करोतु कुरुताम कुर्वन्तु।
मध्यमपुरुषः।
कुरु कुरुतम कुरुत।
उत्तमपुरुषः।
करवाणि करवाव करवाम। पृष्ठ संख्या निन्यानवे। वस धातु के लंग लकार के रूप जो कि अतीत कालवाची है दिए जा रहे हैं।
प्रथमपुरुषः।
अवसत अवसताम अवसन।
मध्यमपुरुषः।
अवसः अवसतम अवसत।
उत्तमपुरुषः।
अवसम अवसाव अवसाम। वस धातु के लोट लकार के रूप जो कि अनुज्ञा और आदेशवाची है दिए जा रहे हैं।
प्रथमपुरुषः।
वसतु वसताम वसंतु।
मध्यमपुरुषः।
वस वसतम वसत।
उत्तमपुरुषः।
वसानि वसाव वसाम। वस धातु के विधिलिंग लकार के रूप जो कि विधि और संभावनावाची है दिए जा रहे हैं।
प्रथमपुरुषः।
वसेत वसेताम वसेयुः।
मध्यमपुरुषः।
वसेः वसेतम वसेत।
उत्तमपुरुषः।
वसेयम वसेव वसेम। अब दृश्य धातु, दृश्य अर्थात देखना, उसके रूप चलाए जा रहे हैं। दृश्य को पश्य आदेश होता है लट लकार में, जो कि वर्तमान कालवाची है। उसके रूप हैं
प्रथमपुरुषः।
पश्यति पश्यतः पश्यन्ति,
मध्यमपुरुषः।
पश्यसि पश्यथः पश्यथ,
उत्तमपुरुषः।
पश्यामि पश्यावः पश्यामः। दृश्य धातु के लृट लकार के रूप जो कि भविष्यत कालवाची है चलाए जा रहे हैं।
प्रथमपुरुषः।
द्रक्षति द्रक्षतः द्रक्षन्ति,
मध्यमपुरुषः।
द्रक्षसि द्रक्षथः द्रक्षथ,
उत्तमपुरुषः।
द्रक्ष्यामि द्रक्ष्यावः द्रक्ष्यामः। पृष्ठ संख्या सौ। दृश्य धातु के लंग लकार के रूप जो कि अतीत कालवाची है दिए जा रहे हैं।
प्रथमपुरुषः।
दृश्य को लंग लकार में पश्य आदेश होता है। अपश्यत अपश्यताम अपश्यन,
मध्यमपुरुषः।
अपश्यः अपश्यतम अपश्यत,
उत्तमपुरुषः।
अपश्यम अपश्याव अपश्याम। दृश्य धातु के लोट लकार के रूप जो कि अनुज्ञा और आदेशवाची है दिए जा रहे हैं। लोट लकार में भी दृश को पश्य आदेश होता है।
प्रथमपुरुषः।
पश्यतु, पश्यताम, पश्यन्तु।
मध्यमपुरुषः।
पश्य, पश्यतम, पश्यत।
उत्तमपुरुषः।
पश्यानि, पश्याव, पश्याम। दृश धातु के विधिलिंग लकार के रूप, जो कि विधि और संभावनावाची है, दिए जा रहे हैं और विधिलिंग में भी दृश को पश्य आदेश होता है।
प्रथमपुरुषः।
पश्येत, पश्येताम, पश्येयुः।
मध्यमपुरुषः।
पश्येः, पश्येतम, पश्येत।
उत्तमपुरुषः।
पश्येयम, पश्येव, पश्येम। अब स्था धातु के रूप दिए जा रहे हैं। स्था अर्थात ठहरना। स्था को तिष्ठ आदेश होता है लट लकार में। लट लकार वर्तमान कालवाची उसके रूप है।
प्रथमपुरुषः।
तिष्ठति, तिष्ठतः, तिष्ठन्ति।
मध्यमपुरुषः।
तिष्ठसि, तिष्ठतः, तिष्ठथ।
उत्तमपुरुषः।
तिष्ठामि, तिष्ठावः, तिष्ठामः। पृष्ठ संख्या 101 स्था धातु के लृट लकार के भविष्यत कालवाची रूप।
प्रथमपुरुषः।
स्थास्यति, स्थास्यतः, स्थास्यन्ति।
मध्यमपुरुषः।
स्थास्यसि, स्थास्यथः, स्थास्यथ।
उत्तमपुरुषः।
स्थास्यामि, स्थास्यावः, स्थास्यामः। स्था धातु के लंग लकार के रूप जो कि अतीत कालवाची है और लंग लकार में स्था को तिष्ठ आदेश होता है।
प्रथमपुरुषः।
अतिष्ठत, अतिष्ठताम, अतिष्ठन।
मध्यमपुरुषः।
अतिष्ठः, अतिष्ठतम, अतिष्ठत।
उत्तमपुरुषः।
अतिष्ठम, अतिष्ठाव, अतिष्ठाम। स्था धातु के लोट लकार के रूप जो कि अनुज्ञा और आदेशवाची है, इस प्रकार है। लोट लकार में भी स्था को तिष्ठ आदेश होता है।
प्रथमपुरुषः।
तिष्ठतु, तिष्ठताम, तिष्ठन्तु।
मध्यमपुरुषः।
तिष्ठ, तिष्ठतम, तिष्ठत।
उत्तमपुरुषः।
तिष्ठानि, तिष्ठाव, तिष्ठाम। स्था धातु के विधिलिंगवाची रूप जो कि विधि और संभावना अर्थ में होते हैं और विधिलिंग में भी स्था को तिष्ठ आदेश होता है।
प्रथमपुरुषः।
तिष्ठेत, तिष्ठेताम, तिष्ठेयुः।
मध्यमपुरुषः।
तिष्ठेः, तिष्ठेतम, तिष्ठेत।
उत्तमपुरुषः।
तिष्ठेयम, तिष्ठेव, तिष्ठेम। पृष्ठ संख्या 102।
अब पच धातु के रूप दिए जाते हैं। पच अर्थात पकाना। लट लकार वर्तमान काल में इसके रूप चलते हैं।
प्रथमपुरुषः।
पचति पचतः पचन्ति।
मध्यमपुरुषः।
पचसि पचथः पचथ।
उत्तमपुरुषः।
पचामि पचावः पचामः। पच धातु के लिट लकार के रूप जो कि भविष्यत कालवाची है वो इस प्रकार से हैं।
प्रथमपुरुषः।
पक्षति पक्षतः पक्षन्ति।
मध्यमपुरुषः।
पक्षसि पक्षथः पक्षथ।
उत्तमपुरुषः।
पक्ष्यामि पक्षावः पक्षामः। पच धातु के लंग लकार के अतीत कालवाची रूप इस प्रकार है।
प्रथमपुरुषः।
अपचत अपचताम अपचन।
मध्यमपुरुषः।
अपचः अपचतम अपचत।
उत्तमपुरुषः।
अपचम अपचाव अपचाम। पच धातु के लोट लकार के रूप जो कि अनुज्ञा और आदेशवाची है वो इस प्रकार है।
प्रथमपुरुषः।
पचतु पचताम पचंतु।
मध्यमपुरुषः।
पच पचतम पचत।
उत्तमपुरुषः।
पचानि पचाव पचाम। पच धातु के विधिलिंग लकार के रूप जो कि विधि और संभावना में होते हैं इस प्रकार से हैं।
प्रथमपुरुषः।
पचेत पचेताम पचेयुः।
मध्यमपुरुषः।
पचेह पचेतम पचेत।
उत्तमपुरुषः।
पचेयम पचेव पचेम। पृष्ठ संख्या 103। अब पा अर्थात पीना इस अर्थ में पा धातु के रूप लट लकार वर्तमान काल में। लट लकार में पा धातु को पिब आदेश होता है। रूप इस प्रकार है।
प्रथमपुरुषः।
पिबति पिबतः पिबन्ति।
मध्यमपुरुषः।
पिबसि पिबथः पिबथ।
उत्तमपुरुषः।
पिबामि पिबावः पिबामः। पा धातु के लिट लकार भविष्यत कालवाची रूप।
प्रथमपुरुषः।
पास्यति पास्यतः पास्यन्ति।
मध्यमपुरुषः।
पास्यसि पास्यथः पास्यथ।
उत्तमपुरुषः।
पास्यामि पास्यावः पास्यामः। पा धातु के लंग लकार अतीत कालवाची रूप। लंग लकार में पा धातु को पिब आदेश होता है।
प्रथमपुरुषः।
अपिबत अपिबताम अपिबन।
मध्यमपुरुषः।
अपिबः अपिबतम अपिबत।
उत्तमपुरुषः।
अपिबम अपिबाव अपिबाम। पृष्ठ संख्या 104।
पा धातु के लोट लकार अनुज्ञा आदेशवाची रूप, लोट लकार में पा को पिब आदेश होता है।
प्रथमपुरुषः।
पिबतु, पिबताम, पिबंतु।
मध्यमपुरुषः।
पिब, पिबतम, पिबत।
उत्तमपुरुषः।
पिबानि, पिबाव, पिबाम। पा धातु के विधिलिंग लकार के रूप, जो कि विधि और संभावना में होते हैं, विधिलिंग में भी पा धातु को पिब आदेश होता है।
प्रथमपुरुषः।
पिबेत, पिबेताम, पिबेयुः।
मध्यमपुरुषः।
पिबेह, पिबेतम, पिबेत।
उत्तमपुरुषः।
पिबेयम, पिबेव, पिबेम। संख्यावाचक शब्दाः। संख्यावाचक शब्दों को संस्कृत में दिया जा रहा है।
एक,
एकः,
दो,
द्वौ,
तीन,
त्रयः, चत्वारः, पंच, षट्, सप्त,
चार, पाँच, छ, सात, आठ,
अष्ट अथवा अष्टौ, नव,
नौ, दस, ग्यारह,
दश, एकादश,
बारह,
द्वादश,
तेरह,
त्रयोदश,
चौदह,
चतुर्दश,
पंद्रह,
पंचदश, षोडश, सप्तदश,
सोलह, सत्रह, अठारह,
अष्टादश,
उन्नीस,
नवदश अथवा एकोनविंशतिः अथवा ऊनविंशतिः।
बीस,
विंशतिः। पृष्ठ संख्या 105।
इक्कीस,
एकविंशतिः, द्वाविंशतिः, त्रयोविंशतिः, चतुर्विंशतिः, पंचविंशतिः, षड्विंशतिः, सप्तविंशतिः, अष्टाविंशतिः, नवविंशतिः अथवा एकोनत्रिंशत्, त्रिंशत्,
बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, इकतीस, बत्तीस, तैंतीस, चौंतीस, पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस,
एकत्रिंशत्, द्वात्रिंशत्, त्रयस्त्रिंशत्, चतुस्त्रिंशत्, पंचत्रिंशत्, षट्त्रिंशत्, सप्तत्रिंशत्,
अड़तीस,
अष्टात्रिंशत्, नवत्रिंशत् अथवा एकोनचत्वारिंशत्, चत्वारिंशत्,
उनतालीस, चालीस, इकतालीस,
एकचत्वारिंशत्, द्विचत्वारिंशत्,
बयालीस, तिरतालीस,
त्रयश्चत्वारिंशत् अथवा त्रिचत्वारिंशत्, चतुश्चत्वारिंशत्,
चवालीस, पैंतालीस,
पंचचत्वारिंशत्, षट्चत्वारिंशत्, सप्तचत्वारिंशत्, अष्टचत्वारिंशत् अथवा अष्टाचत्वारिंशत्,
छियालीस, सैंतालीस, अड़तालीस, उनचास।
नवचत्वारिंशत् अथवा एकोनपञ्चाशत्।
पचास,
पञ्चाशत्,
इक्यावन,
एकपञ्चाशत्, द्वापञ्चाशत् अथवा द्विपञ्चाशत्,
बावन, तिरपन,
त्रयः पञ्चाशत् अथवा त्रिपञ्चाशत्, चतुः पञ्चाशत्, पञ्चपञ्चाशत्, षट्पञ्चाशत्, सप्तपञ्चाशत्,
चौवन, पचपन, छप्पन, सत्तावन, अठावन,
अष्टापञ्चाशत् अथवा अष्टपञ्चाशत्, नवपञ्चाशत् अथवा एकोनषष्टिः, षष्टिः।
उनसठ, साठ,
पृष्ठ संख्या एक सौ छः।
इकसठ,
एकषष्टिः,
बासठ,
द्वाषष्टिः अथवा द्विषष्टिः, त्रयष्षष्टिः अथवा त्रिषष्टिः, चतुष्षष्टिः,
तिरसठ, चौंसठ, पैंसठ,
पञ्चषष्टिः, षट्षष्टिः,
छियासठ, सड़सठ,
सप्तषष्टिः, अष्टाषष्टिः अथवा अष्टषष्टिः,
अड़सठ, उनहत्तर,
नवषष्टिः अथवा एकोनसप्ततिः, सप्ततिः,
सत्तर, इकहत्तर,
एकसप्ततिः, द्वासप्ततिः अथवा द्विसप्ततिः, त्रिसप्ततिः अथवा त्रयःसप्ततिः,
बहत्तर, तिहत्तर, चौहत्तर,
चतुःसप्ततिः,
पचहत्तर,
पञ्चसप्ततिः,
छिहत्तर,
षट्सप्ततिः,
सतहत्तर,
सप्तसप्ततिः,
अठहत्तर,
अष्टासप्ततिः अथवा अष्टसप्ततिः, नवसप्ततिः अथवा एकोनाशीतिः,
उनासी, अस्सी,
अशीतिः,
इक्यासी,
एकाशीतिः, द्व्यशीतिः, त्र्यशीतिः, चतुरशीतिः, पञ्चाशीतिः, षडशीतिः, सप्ताशीतिः, अष्टाशीतिः, नवाशीतिः अथवा एकोननवतिः,
बयासी, तिरासी, चौरासी, पचासी, छियासी, सतासी, अठासी, नवासी, नब्बे,
नवतिः,
इक्यानवे,
एकनवतिः, द्वानवतिः अथवा द्विनवतिः, त्रयोनवतिः अथवा त्रिनवतिः, चतुर्नवतिः,
बयानवे, तिरानवे, चौरानवे, पंचानवे,
पञ्चनवतिः,
छियानवे,
षण्णवतिः, सप्तनवतिः, अष्टानवतिः अथवा अष्टनवतिः, नवनवतिः अथवा एकोनशतं, शतम।
सत्तानवे, अठानवे, निन्यानवे, सौ।
पृष्ठ संख्या 107 पूरणवाचक शब्दाः।
संख्या की पूर्ति के वाचक जो शब्द है उसको पूरणवाचक शब्द कहा जाता है। यहाँ एक से दस तक पूरणवाचक शब्द दिए जा रहे हैं और उनके पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसक लिंग में जो रूप बनते हैं उसको रखा है। हिंदी में,
पहला,
संस्कृत में कहेंगे पुल्लिंग में प्रथमः, स्त्रीलिंग में प्रथमा, नपुंसक लिंग में प्रथमम।
दूसरा,
द्वितीयः, द्वितीया, द्वितीयम।
तीसरा,
तृतीयः, तृतीया, तृतीयम।
चौथा,
चतुर्थः, चतुर्थी, चतुर्थम।
पांचवा,
पंचमः, पंचमी, पंचमम।
छठा,
षष्ठः, षष्ठी, षष्ठम।
सातवां,
सप्तमः, सप्तमी, सप्तमम।
आठवां,
अष्टमः, अष्टमी, अष्टमम।
नौवां,
नवमः, नवमी, नवमम।
दसवां।
दशमः, दशमी, दशमम। यहीं पर पूरणवाचक शब्द पूरे होते हैं।